नमस्तेकार और आज हम कड़े हैं जर्मन लग्शरी SUV के सामने जिसका नाम है आउडी Q8 2018 में लॉंच हुई थी और ये फर्स जिन्रेशन वेरियंटी आप देख रहे हैं सिर्फ पेट्रोल में एक ही मॉडल आता है 55 TFSI जिसकी केमत है आउन रोड 1 करोड 55 लैक रुपीज आरक लिचेट ने डिजाइन किया है Q8 को एकदम नई डिजाइन लैंग्वेज है Q8 की जो बाकी आउडी SUV में भी यूज की जाएगी आउडी की QSUV रेंज का टॉप मॉडल है Q8 Volkswagen Group के modular longitudinal matrix MLB Evo platform पर बनी है Q8 जिसपे Q7, Lamborghini Urus, Porsche Cayenne और Bentley Bentega भी बनें स्लोवाकिया में स्थित फोक्सवागन के ब्राटी सलावा प्लांट में असेंबली होती है आउडी Q8 की फ्रन्ट सेंसर्स ओक्तेगनल शेप में मैट प्लाटिनम ग्रे सिंगल फ्रेम मास्क गृरिल आउडी का लोगो फ्रन्ट कैमरा क्वाट्रो अल्वील ड्राइव की बैजिंग और यह हैं HD मैट्रिक्स LED हैडलाइट वाशर, DRL, डैनमिक लाइट और डैनमिक इंडिकेटर के साथ अडेप्टिव विंड स्क्रीन वाइपर्स हैं इंटिग्रेटेड वाशर जेट्स के साथ अलिमूनियम रूफ रेल्स हैं सन रूफ हैं शार्क फिन एंटेना है पावर अडजेस्टिबल, हीटेड, फोल्डिंग और आटो डिमिंग आटसाइड मिरर हैं मैमोरी और कैमरा के साथ और यह S-Line की बैजिंग 5 मिटर लेंथ है 1.7 मिटर हाइट है 254 mm ग्राउंड केरेंस है लगबग 2200 kg कर्ब वेट है 13.3 मिटर टर्निंग सर्कल है और 2700 kg तक का वजन खीच सकती है आउडी की वेट और यह है 22 इंच के अलिमूनियम वील्स 20 और 21 इंच के वील्स का भी ऑप्षिन आगे और पीछे डिस्क ब्रेक्स मिलेंग कॉंटिनेंटल के टायर्स यह ब्लू कलर आप देख रहे है औरेंज, वाइट, बीज, ग्रे, ब्राउन, रेड और ग्रीन कलर का भी ऑप्षिन क्रोस ओवर SUV कूपे है अवडी Q8 आगे और पीछे अडेप्टिव एयर सस्पेंशन मिलेंगे अट्राक्टिव रियर डिजाइन है और यह एग्साॉस टेल पाइप रियर फॉग लाइट रियर सेंसर्स है और यह है LED टेल लाइट डियनमिक लाइट और डियनमिक टर्न सिगनल के साथ यह फॉल लाइट स्ट्रिप है 55 TFSI एंजिन की बैजिएंग, क्वार्ट रो अल्वील ड्राइव रियर वाइपर स्पोईलर, हाइमांट स्टॉप लाइम्प फ्रन्ट एंजिन और क्वार्ट रो पर्मनेंट अल्वील ड्राइव है सेल्फ लॉकिंग सेंटर डिफरेंशियल और डियनमिक टॉक दिस्रिबूशन के साथ अल्वील स्टेरिंग है हाइड्रॉलिक टॉक कन्वर्टर है लॉक अप क्रच के साथ आओडी स्पेस फ्रेम कंस्ट्रक्शन है जिसमें स्टील और अलिमुनियूम का यूज हुआ है एक स्रीज में भी कई आप्शन्स मिलेंगे जैसे रूफ बॉक्स, बैग्स, रियर बॉक्स, चाइल सीट, चार्जिंग कवर और और अल वेदर फ्लोर मैट्स 4000cc V8 engine, 592 horsepower के साथ powerful RS Q8 model भी आता है बट वो अभी इंडिया में available नहीं है यहां से बरेंगे petrol, Ron 95 grade fuel यूज करती है Q8 Heat Insulating Glass है Lithium Ion battery और belt, Alternator Starter के साथ Mild Hybrid Technology, MHEV है जो breaking के दौरान power को battery में सेफ कर देगा जिससे मिलेगा आपको ज्यादा average Audi Drive Select के अंदर साथ drive modes मिलेंगे Auto, Comfort, Dynamic, All Road, Off-Road, Efficiency और Individual Q8 में आप Ride Height भी adjust कर सकते है Audi Presence Basic है जो critical driving situation में emergency braking, seat belt, tensioning, seat position optimization और window close करके hazard lights on कर देगा Safety के अंदर 8 airbags, ABS, EBD, electronic stability control, brake booster hydraulic brake assist, anti-theft wheel bolts, loose wheel warning, tire pressure monitoring, IS of X child seat mounting, electronic immobilizer, 360 degree camera, laser scanner, night vision, ultrasonic sensors, radars, park assist automatic parking, hill hold assist और seat belt reminder जैसे features मिलेंगे BMW X6 और Mercedes-Benz GLE coupe के competition की वज़े से Audi ने बनाई है Q8 1980 की Audi Quattro से inspired है Q8 के features और design Ford लग्जिरी कूपे और बड़ी SUV का परफेक्ट मिक्स है Q8 आई यह बूट ओपन करके देखते है तो यहाँ आपको मिलेगी 605 लिटर की बूट स्पेस Second row fold करने पर 1755 लिटर की स्पेस बन जाएगी में साइड में थोड़ी स्पेस 12 वोल्ट का पॉर्ट है यह हाइट अट्जस के लिए साइड में पॉकेट लाइट है साइड में भी लाइट दी गई है काफी ज्यादा बूट स्पेस है क्यूएट में और यह है कोलाप्सिबल स्पेयर वील और वन टच से ही क्लोज हो जाएगा बूट आईए अब पीछे का पैसेंजर साइड डूर खोल कर देखते है 23 स्पीकर्स 1920 वाट का बैंग अलफसन 3D एडवांस्ट साउंड सिस्टम मिलेगा क्यूएट में फ्रेमलेस डूर्स हैं बाटल होल्डर काफी स्पेस है डूर के साइड में लाइट है और यह आश्ट्रे है पाओर विंडो का बटन वोट्रेम है दो और वोट्रेम्स के आप्शन्स है बैंग अलसन के स्पीकर्स और यह स्कफ प्लेट और यह है सिल्वर वैल काउना लेधर अपॉल्स्ट्री वाइट, ब्राउन, ग्रे, ब्लू, रेड और ब्लेक लर का भी ऑप्शन है रियर बैंच सीट प्लस है थर्टी कलर्स में इंबियंट लाइटिंग मिलेगी तीन हैड्रेस्ट है स्प्लिट फॉल्डिंग सीट्स है सीट के पीछे पॉकेट्स मिलेंगी सन रूफ है पीछे लाइट दी गई है और यहाँ नीचे यह 12 वोल्ट का पॉट है और यह लाइटर और यह एसी के कंट्रोल्स है डिजिटल डिस्प्ले है आटो मोड का भी बटन है स्टाइलिश डिस्प्ले है दो एसी वेंट्स है और यहाँ पिलर्स पे भी एसी वेंट्स दिए गए है और यहाँ रेस्ट इसके अंदर दो ग्लास ओल्डर्स मिलेंगे और यहाँ दिखता है डैश्पॉर्ड स्लेंडर डैश्पॉर्ड है स्ट्रॉंग होरिजॉंटल लाइन्स के साथ वोट फिनिश है लोवर डैश्पॉर्ड पे आई यह अब ड्राइवर साइड डोर खोल कर देखते है फ्रेमलेस डोर्स हैं नीचे स्पीकर बॉटल होल्डर काफी स्पेस साइड में लाइट है यह बूट खोलने का बटन है स्पीकर डो लॉक अन लॉक करने का बटन पावर विंडो की कंट्रोल्स हैं दो मेमोरी सीट के फंक्शन्स हैं और यह स्कफ प्लेट इलेक्टरिक एडजस्मेंट है सीट के लिए यह टायर प्रेश इन्फॉमेशन आगे की दोनों सीट्स इलेक्रिक के लिए अडजस्टबल मिलेंगी फोर वे लंबर सपोट, वेंटिलेशन और मसाज के साथ काफी बड़ी कंफर्टिबल सीट्स हैं वेल कोना लैदा रपॉल्स्ट्री और यह है एलेक्रो मेकैनिकल स्टेरिंग स्पीड डिपेंडेंट पावर एसिस्टेंस के साथ पैडल्स बॉनेट खोलने का लीवर ड्राइवर के लिए थोड़ी स्पेस लाइट के कंट्रोल्स हैं लैदर फिनिश में आम रेस्ट है आम रेस्ट के अंदर और दी फोन बॉक्स है सिम, SD कार्ड और दो USB के पोर्ट्स है और यह एलेक्ट्रिक पार्किंग ब्रेक और यह है एट स्पीड टिप्ट्रोनेक आटोमेटिक ट्रांस्मिशन लैदर गेर नॉब है पार्क का बटन है दो ग्लास होल्डर्स हैं, की रखने की स्पेस है और यह लाइटर और यह आउडी का एश्ट्रे कैम और यह एंजन स्टार्ट स्टॉप बटन कैमरा का बटन, ड्राइवर एसेस्ट का बटन, वॉल्यूम के कंट्रोल और यह है 8.6 इंच का MMI इंटरफेस इसमें ऑपरेटिंग बटन्स हैं, हैप्टिक फीडबैक के साथ फोर जोन आटमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल एस ही है, आउनाइजर और फ्रेग्रेंसिंग के साथ नीचे ड्राइव सेलेक्टर है, ट्रेक्शन कंट्रोल का बटन है और यह है 10.1 इंच का MMI इंफरतेन्मेंट, सपोर्ट करेगा USB, Navigation, Touch Response, Voice Control, Wi-Fi hotspot, FM, Radio, Android Auto और Apple CarPlay Telephone, Navigation, Radio, Media, Telephone, SD Guard, Phone Apps, Car Settings, Audio, Drive Select, Vehicle Information, Efficiency Assist, Seats, Settings or Service यह और द्राइव सेलेक्ट, Efficiency, Comfort Mode, Dynamic Mode, Auto Mode, यह Car Tilt Angle Display यह यह एसी के कंट्रोल्स है, यहाँ दो रीडिंग लाइट्स हैं, LED यह द्राइवर एसेस्ट, पार्किंग एसेस्टेंस, यह लाइट्स और विजिन, एक्स्टीर लाइटिंग, बैग्राउंड लाइटिंग, यह सीट अजस्मेंट और ड्राइव स्लेक का बटन है यहाँ पर, यहाँ से अब ड्राइव मोड सेलेक कर सकते हैं यह Corner View Camera, यह 3D Camera यह ऐसा व्यू भी आप कार का ले सकते हैं यह 3D Overhead View है, यह Corner View है और भी कई सारे फीचर्स हैं, इस MMI Infotainment में यह Efficiency Assist Stylish AC Vents है Horizontal Line, Quattro की Badging Wood Finish है Lockable Glow Box, काफी Space है यहाँ पर विशानदा, Dashboard के Finish Head Up Display है, जो दिखाएगा Speed, RPM और कई Information और यह Passenger Side Vanity Mirror, लाइट के साथ और यह Frameless Auto Dimming Rear View Mirror Reading Lights है, LED Lights है और यह है Panoramic Glass Sunroof और यह है 3-Spoke Leather Wrapped Multifunction Plus Steering Wheel यह Phone, Volume और Voice Control Instrument Cluster के Controls है Pedal Shifter यह Viper के Controls है यह Light के Controls है और यह है Adaptive Cruise Control, Speed Limiter के साथ और यह है 12.3 इंच का Audi Virtual Cockpit Digital Instrument Cluster जो दिखाएगा Coolant Temperature RPM, Speed, Outside Temperature, Fuel Level और काई Information Average Short Term Memory, Range Energy Consumers, Driver Assist Date or Time Onboard Computer है और झवस़्स, Dok और यह है ऩलावाइच्चार्ण वह खवाश्वार्ण SD Card, Telephone, यह Full Navigation का भी Display आप ले सकते हैं वाइए Bonnet खोलते हैं और देखते हैं Patrol Engine तो यह है 3000cc V6 BS6 TFSI Petrol Engine Direct Injection, Lambda Control, Knock Control और Twin Scroll टर्बो चार्जिंग के साथ 340 होर्स पावर है, 500 Nm टॉर्क है 0-700 की स्पीड पकड़ेगी 5.9 सेकिंड्स में 250 किलोमेटर पर हार की टॉफ स्पीड है और 9 का एवरेज मिलेगा 85 लिटर के फ्यूल टैंक से 4000cc V8 पैट्रोल और डीजल एंजिन भी आता है बट वो अभी इंडिया में अविलिबल नहीं है रोलर केंप फॉलोर, कंतिनुएस इंटेक, एग्सास्ट केंप शाफ्ट अजस्मेंट और हाइड्रोलिक वॉल्व प्ले कंपंसेशन एंजिन टाइप है 3000cc V6 एंजिन है 340hp और 9 काइवरेज तो यह थी 3000cc TFSI एंजिन की साउंड आईए पैसेंजर साइड दोर खुलकर देखते हैं यहाँ पर भी डोर के साइड में लाइट है, स्पीकर है, बॉटर होल्डर एलेक्रिक एडजस्मेंट फायर एस्टिंग्विशर शानदार एट्रैक्टिव डैश्पॉड लाइट्स को आप टच करके भी अन आफ कर सकते हैं यहाँ उपर भी स्पीकर्स दिये गए हैं सॉफ्ट दोर क्लोज फीचर है क्यूवेट में तो कैसे लगी आपको आटी की वेट हमें कमेंट्स में बताइए तैंक्यू झाल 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 झाल